Hello everyone, welcome back to my channel. तो आज के beautician cousre में मैं आपको manicure की फ़ाइल तैयार कराऊंगी, ठीक है। इससे पहले मैंने अपने चैनल पे बहुत सारे थ्योरी लिखवा चुकी हूँ, तो आप उससे देख लीजिएगा एंड नोट डाउन कर लीजिएगा। तो इस manicure, तो सबसे पहले हम अपना हेडिंग डाल देंगे manicure. तो manicure करने से पहले हमें manicure के बारे में जानना बहुत ज़रूरी है। तो manicure क्या है? तो manicure दो शब्द से मिलकर बना है, मैनी प्लस क्योर, ठीक है। तो मैनी का अर्थ है हाथ और क्योर का अर्थ है देखभाल करना। Manicure से में हाथ की सफाई और नेल की सफाई और देखरेख करते हैं, ठीक है। Manicure करने से हाथ की नाखून मजबूत होती है, इससे चमक आती है और हमारी मांसपेशियों में रिलैक्स मिलता है। Manicure करने से ब्लड सर्कुलेशन में वृद्धि हो जाती है, ठीक है। तो manicure को सरल भाषा में हम समझें तो यह हाथों और उंगलियों को खूबसूरत बनाने के एक ब्यूटी ट्रीटमेंट है, ठीक है। इससे हमारे नाखूनों की भी सफाई हो जाती है। Manicure से बहुत सारे लाभ भी हैं, तो ये मैं आपको आगे चल के बताऊंगी कि इसमें क्या-क्या लाभ हैं। तो हम manicure क्या है इसके बारे में जान गए, ठीक है। तो अब हम manicure की सामग्री के बारे में जानेंगे। तो manicure करने से पहले ज़रूरी होती है manicure की सामग्री। तो हम सारी सामग्री की लिस्ट बना लेंगे और उसे इकट्ठा कर लेंगे, तभी हम अच्छे से manicure कर सकते हैं। तो फिर हम अपना हेडिंग डाल देंगे manicure की सामग्री, ठीक है। तो सबसे पहले चाहिए वो हमें टब, जिसमें हम अपने हाथों को डुबोएंगे, शहद, नींबू, शैम्पू, लूफा, एक्टिवेटर या ammonia, pumice stone, hydrogen peroxide, गर्म पानी, cotton, manicure kit, manicure oil या कैप्सूल, विटामिन ई की कैप्सूल, नेल फाइलर या thinner, nail paint and cleansing milk, scrub and massage cream. अगर आपके पास cleansing milk, scrub, massage cream नहीं है तो आप इसे स्किप भी कर सकती हैं, बट अगर हमें पार्लर में करना है एक क्लाइंट के ऊपर तो हमें ये सामग्री पूरी ज़रूर चाहिए। तो इसे आप लिस्ट बना लीजिएगा, फिर सामग्री लाइए, उसके बाद ही manicure करना स्टार्ट हम करेंगे, ठीक है।
तो ये थी हमारी manicure की पूरी लिस्ट, तो हमें क्या-क्या सामग्री चाहिए। अब हम जानेंगे manicure करने का तरीका। तो सबसे पहले हेडिंग डाल देंगे manicure करने का तरीका। तो सबसे पहले क्लाइंट के नेल को नेल रिमूवर यानी थिनर की सहायता से साफ कर लेंगे। नाखून पे जो नेल पेंट लगाए होते हैं हम पहले से, उसको थिनर के मदद से हम अच्छे से क्लीन कर लेंगे, ठीक है। इसके बाद गर्म पानी लेंगे और उसमें एक चम्मच, फिर इसको हम टर्न कर लेते हैं, एक छोटा चम्मच एक्टिवेटर लेंगे, आधा नींबू, दो छोटे चम्मच हाइड्रोजन पेरोक्साइड, शैम्पू, शहद एक चम्मच डाल देंगे, ठीक है। एक एक चम्मच हमें शैम्पू शहद डाल देना है। जब 10 मिनट तक हाथों को डुबो रखेंगे पानी में, हमें 10 मिनट तक हाथ को डुबा के रखना है और लूफा की सहायता से पूरी हाथों को अच्छे से क्लीन करेंगे, ठीक है। फिर क्यूमिक स्टोन की फिर क्यूमिक स्टोन हाथों के और केहुनों को साफ करेंगे और नॉर्मल ब्रश की सहायता से पूरे हाथों पर हल्की हल्की मालिश करते हुए ऊपर से नीचे की ओर आएंगे। फिर manicure किट से नेल की सफाई करेंगे और नेल फाइलर से नाखूनों को मनचाहा आकार देंगे। फिर साफ से हाथ को धो लेंगे। क्लींजिंग मिल्क और स्क्रब लेकर 10 मिनट तक स्टेप वाइज हम मसाज कर लेंगे। ठंडे पानी से धो लेंगे। उस तत्पश्चात यानी उसके बाद मसाज क्रीम से 5 मिनट तक मसाज करेंगे और स्किन को एब्जॉर्ब यानी स्किन में मसाज करते करते क्रीम को हम समवा देंगे। इसके बाद manicure ऑयल या विटामिन ई कैप्सूल से 5 मिनट तक मसाज करेंगे, ठीक है। तो ऐसे हमें manicure करना है। तो ये थी हमारी manicure करने की विधि। अब हम इसके सावधानियों के बारे में जान लेंगे। तो पेज को टर्न कर लेंगे। तो manicure ke fayde, तो अब हम manicure ke fayde के बारे में जान लेंगे। तो फर्स्ट, तो manicure करने से नाखून साफ रहते हैं और संक्रमण से बचाव होता है। नाखून स्वस्थ होते हैं और टूटने, टूटते नहीं हैं। नंबर, हाथों की त्वचा रूखी बेजान नहीं होती है, नाखूनों में चमक आती है, हाथ नरम मुलायम व खूबसूरत व आकर्षक नजर आने लगते हैं। अब हम नेक्स्ट हेडिंग के बारे में जान लेंगे, manicure करते समय ध्यान रखने योग्य बातें। तो कुछ बातें हैं जो हमें manicure करते समय ध्यान रखना है। तो नाखूनों को ज़्यादा छोटा ना करें, ठीक है।
तो ज़रूरी नहीं है कि हम नाखूनों को काट काटना ही है। अगर हमारे नाखून पहले से ही छोटे हैं तो उन्हें हम नहीं काटेंगे, बस फाइल के ज़रिए यानी फाइल की मदद से उसे एक अच्छा सा आकार देंगे, ठीक है। अगर बहुत ज़्यादा छोटे नाखून हो जाते हैं तो ये हमारे लुक को ख़राब कर देते हैं। एंड सेकेंड नंबर जो है हमारा वो है क्यूटिकल्स। क्यूटि क्यूटिकल से ट्रिम करने से बचें। फाइलर का उपयोग ध्यान से करें। तो फाइलर को हर दिशा में घुमाते हुए नाखूनों को शेप देंगे, ठीक है। नाखूनों को अच्छे से साफ करना ना भूलें। नेल पॉलिश की ज़्यादा मोटी लेयर ना लगाएं। लगातार हमें दो कोट नहीं लगाना है, वरना हमारी जो नेल पॉलिश होती है ना वो ख़राब हो जाती है। एक कोट लगा लेंगे, फिर जब वो कोट सूख जाएगा उसके बाद ही हम दूसरी कोट लगाएंगे। तो ये थी manicure की थ्योरी। तो आप भी इसे राइट डाउन कर लीजिएगा और इससे अच्छे से लिख लीजिएगा, क्योंकि हम पार्लर सीखते हैं तो हमें थ्योरी या नोट ब्यूटी पार्लर की बनानी पड़ती है। तो और आपके पास manicure की सामग्री मौजूद है तो आप घर पे ही खुद से manicure कर सकती हैं। तो आप इसे स्क्रीनशॉट ले लीजिए और अच्छे से नोट कर लीजिएगा। अगर वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज़ लाइक, कमेंट और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें।